हे गाइस, चलिए गेस करते हैं, आपको जिस कंपनी पे सबसे ज़्यादा भरोसा है अगर उसी कंपनी ने धोखा दे दिया तो आप क्या करोगे? मतलब जो आप सोच रहे थे बिल्कुल अपोजिट हो रहा है, तो भाई बहुत ज़्यादा मतलब फील होता है कि हमारे साथ धोखा हो गया, फर्जी है, ये सारी चीज़ें लोगों को लगने लगता है। अभी जैसे देखो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, लोगों को सबसे ज़्यादा भरोसा है स्टेट बैंक पे, है कि नहीं है? बिल्कुल मेरा, मुझे भी भरोसा है भाई, और ज़्यादातर लोग मतलब हमारे यहाँ भी देखोगे तो स्टेट बैंक में खाता खोलते हैं, ठीक है, बहुत ज़्यादा भरोसा है। लेकिन लेकिन कुछ समझने वाली चीज़ें होती है जहाँ पर हम प्रॉफिट और लॉस के मामले में देखते हैं तो वहाँ पर अगर हम देखते हैं तो क्या फील होता है। देखिए मैं आपको बता दूँ, स्टेट बैंक इंडिया बहुत बड़ी बैंक है और कोई टेंशन वाली बात है ही नहीं भाई, सही है, सारे रूल्स एंड रेगुलेशन को फॉलो किया जाता है। लंबे समय में अगर आप देखोगे तो भाई ये कंपनी 99 से है, ठीक ही ठाक रिटर्न है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, जो है ठीक ही है। इंडेक्स जितना चला है उतना ये भी चला है, ठीक है। तो जितना इंडेक्स चलेगा तो ये लोग ज़्यादातर ये लोग खुद ही देखो होता क्या है कि ये लोग अपना पैसा भी पब्लिक से लेने के बाद मतलब इन्वेस्ट ही करते हैं और ऐसे जगह इन्वेस्ट करते हैं जहाँ पर सिक्योरिटी ज़्यादा और रिटर्न कम हो। तो ये लोग भी ज़्यादातर इंडेक्स फंड में ये वो ऐसे वैसे में इन्वेस्ट करके रखते हैं और फिर लोन वगैरह लोन वोन वगैरह दे के रखते हैं। तो अपने पोर्टफोलियो को ये लोग भी बहुत ज़्यादा डाइवर्सिफाई करके रखते हैं, तो इस वजह से इनको भी कुछ खास रिटर्न नहीं मिलता। ये लोग सैलरी लेके खाने वाले लोग हैं, ठीक है। अब एसबीआई इतना बड़ा है तो एसबीआई अगर मान लेते हैं यहाँ पर कोई भी प्रोडक्ट बेचता है तो लोगों को लगेगा भाई हम्म बहुत अच्छा होगा प्रोडक्ट, लोगों को लगता है कि नहीं है। अब जैसे मैं आपको बोलूँगा एसबीआई के अगर आप देखोगे तो कार्ड भी है और उसके साथ साथ ये लाइफ इंश्योरेंस भी है, बहुत सारी है, मतलब एक हो जाता है तो इनको लगता है कि हम अलग बिजनेस खोल लेंगे तो वो भी चलेगा, ऐसा नहीं होता है। अब जैसे कि देखोगे तो एसबीआई कार्ड का जब आईपीओ आ रहा था तो लोगों को बहुत ज़्यादा भरोसा था, भाई एसबीआई कार्ड का आईपीओ आ रहा है, ये वो ऐसे वैसे बहुत बड़ा आईपीओ अच्छा है, ये है, बहुत सारे लोगों को मतलब मैनिपुलेट किया गया, लोगों को बुद्धू बनाया गया और लोगों को बताया गया बहुत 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 अच्छा है। जब पहली बार आईपीओ आया था ना तभी मैंने वीडियो बना दिया था कि भाई आईपीओ में कुछ दम ही नहीं है, पूछो क्यों एक लाख करोड़ का आईपीओ ये क्या रिटर्न निकाल के देगा भाई, ये क्या रिटर्न निकाल के देगा। ये जो एसबीआई इनके जो पेरेंट्स कंपनी अगर आप देखो तो वो खुद ही तीन लाख चार लाख करोड़ की कंपनी है, वो खुद ही है। आज आज बड़ा हुआ ना जब ये आईपीओ था तब की बात कर रहा हूँ, तब की बात कर रहा हूँ। क्या रिटर्न निकाल के देंगे मुझे कोई समझ में नहीं आ रहा। केवल लोगों को बेवकूफ़ बनाया जा रहा था और लोगों ने काफ़ी ज़्यादा पैसा लगाया था। उसके बाद में मैंने बोला था कि निकल जाओ करके। आज क्या खबर आई है जिसकी वजह से फर्जी जैसा फील हो रहा है, मैं आपको बताना चाहता हूँ। आज इस कंपनी का टारगेट दिया गया, इधर ही दिया गया होगा कहीं ना कहीं, तो इधर ही दिया गया होगा। टारगेट क्या दिया गया है देख लीजिए। एक दिन पहले जेफरीज ने टारगेट दिया है, यहाँ पर बोला है कि भाई 25% तक का पोटेंशियल मुझे दिखता है एसबीआई कार्ड में। लोगों को बेवकूफ़ बनाया जा रहा है भाई। 25 परसेंट, 25 परसेंट यहाँ पर क्यों पैसा लगाएंगे, एक बात बताइए भाई। सबसे पहली चीज़, अगर ये 30 परसेंट दौड़ भी जाता है तो बेचारा जहाँ से गिरा है 1000 के लेवल से ये गिर के आया है, कम से कम वहाँ तो पहुँच जाएगा। जितने लोगों को लॉस हुआ है कम से कम वो तो रिकवर हो जाएगा, है कि नहीं। 25 परसेंट कहाँ दिख रहा है आपको? कहीं नहीं दिख रहा। बात समझ में आ रही है? जब ये एक लाख करोड़ का मार्केट कैप था, देखो इतनी बड़ी कंपनी है, क्या रिटर्न निकाल के दे सकता है? एक लाख से दो लाख करोड़ की कंपनी हो जाएगी तो भाई ये आपका पैसा डबल कर देगा, लेकिन दो से चार लाख होना पड़ेगा तब नहीं आपको फिर डबल करके रिटर्न देगा, जो कि मतलब समझो कि अनपॉसिबल है। जो कहीं मूवी में या कार्टून में आप लोग सुनते हैं ना, इम्पॉसिबल नहीं अनपॉसिबल समझ लो, एक कॉमेडी ही मान लेते हैं यहाँ पर।
और उसके लिए मैंने वीडियो बनाकर लोगों को समझाया था कि किस तरीके से मतलब पब्लिक भी आप लोगों को बेवकूफ़ बनाते हैं। कभी भी क्या होता है ना कि अगर आप लोगों को सच बोलोगे ना तो लोग आपके भरोसा नहीं करेंगे। थोड़ा बोला जाता है ना, मक्खन और मसाला लगा दो, समझ रहे हो ना, थोड़ा मक्खन और मसाला लगा दो, उसके बाद लोग देखो कितने मतलब टेस्ट लेके खाते हैं, लेकिन उनको पता नहीं है कितना ज़्यादा मतलब जो है कि वो अच्छा फूड नहीं है करके। तो ये समझना चाहिए। यहाँ पर लोगों को बताया गया था एसबीआई कार्ड ये वो, ये वीडियो में मैंने पूरा एक्सपोज करके बताया। वही इंसान आईपीओ आने से पहले बोल रहा था एसबीआई कार्ड ये कर देगा वो कर देगा, विथ गारंटी रिटर्न निकाल के देगा, इतना ज़्यादा बोला जा रहा था, वो भी मैंने इस वीडियो में दिखा रखा है। सोचो इतना ज़्यादा बोला जा रहा था ठीक तीन महीने पहले, लेकिन जब एसबीआई कार्ड आके मतलब सब लोगों को नुकसान देना स्टार्ट किया तो लोग फिर बोलना स्टार्ट कर दिए। वही इंसान वीडियो बनाकर बोल रहा है अब एसबीआई कार्ड क्रैश, ये वो ऐसा वैसा, पूरा एक्सपोज किया। तो ये वीडियो बहुत ही लंबा है, ठीक है, बारह तेरह मिनट का है, तो इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, टाइम निकाल के देख लीजिएगा। इस वजह से नहीं बोल रहा हूँ क्योंकि मेरे पुराने वाले वीडियो देखिएगा तो मुझे फ़ायदा होगा, फ़ायदा आपको ही होगा, कोई फ़ायदा नहीं होने वाला मुझे, बात समझने की कोशिश करो। तो वही इंसान जिसने बोला था तीन महीने पहले एसबीआई कार्ड ये वो कर देगा, आज के डेट में फिर मतलब तीन महीने बाद वो इंसान ये बोलना स्टार्ट कर दिया एसबीआई कार्ड क्रैश, ये खबर वो खबर। और याद रखिएगा एसबीआई कार्ड जब आया था ना भाई 2020 में आया था, तब कोविड भी आया था, ठीक है, लोगों ने बहाना मार दिया कोविड के टाइम में आईपीओ आया ये वो, लेकिन कोविड के टाइम में बहुत सारे अच्छे अच्छे स्टॉक अगर आप देखो तो forty fifty sixty seventy eighty percent तक टूट चुके थे। लेकिन आज के डेट में अगर आप वही स्टॉक उठा के देखोगे ना तो बहुत बड़े बड़े रिटर्न दे के बैठे हुए हैं, बहुत बड़े बड़े रिटर्न दे के बैठे हुए हैं। लेकिन ये जहाँ था उससे और ऑलरेडी नीचे जा चुका है। तो इसका लिंक मैं आपको दे दूंगा। कंपनी में एक्चुअल में अगर देखोगे तो कंपनी ने आपका पैसा नहीं डुबाया, लोगों ने आपका पैसा डुबाया है, और किस लोगों ने डुबाया है वो भी मैंने इस वीडियो में दिखाया है आप लोगों को। तो देखो ये एक्चुअल में अगर आप देखोगे तो ये कंपनी क्रेडिट कार्ड वगैरह प्रोवाइड करती है, बहुत सारे टाइप के कार्ड, बहुत सारे टाइप के कार्ड प्रोवाइड करती है। I S C T C, big Bazaar, ये वो, मतलब बहुत सारे कार्ड आपको प्रोवाइड करेगी, ठीक है। और ये कार्ड प्रोवाइड करके लोगों को एक तरीके से फंसाया जाता है, उनसे हेवी इंटरेस्ट लिया जाता है। क्रेडिट कार्ड के बारे में तो पूरी दुनिया को पता है कि नहीं, किस तरीके से अगर आप देखो तो बड़े-बड़े जो लोग हैं वो आप लोगों को मना करते हैं क्रेडिट कार्ड मत लो, लेकिन कुछ-कुछ ले, लोग ले लेते हैं मजबूरी में। लेकिन कुछ लोगों को ना क्रेडिट कार्ड वाले पता है आपको कॉल करेंगे, बोलेंगे सर आपका क्रेडिट कार्ड आया है, सब कुछ है, बस आपको आना है लेके जाना है, आप एटीएम के लिए अप्लाई कर दो, वही आपको बैंक घुमाता रहेगा, बाल कल आना बाद में आना, क्या हुआ था, तुम कौन हो भाई, कहाँ से आए हो, समझ रहे हो, इस तरीके के डायलॉग होगा। तो क्रेडिट कार्ड में इनको फ़ायदा होता है। इनको देखो कितना इंटरेस्ट ये कमाते हैं, तो भाई 53% ये इंटरेस्ट इनकम कमाते हैं केवल, ये 53%। और सब्सक्रिप्शन वगैरह ये और भी बहुत सारी चीज़ें होती है, लेकिन ये इनका मेन बिजनेस यही है, समझ रहे हो। और एक मूवी भी निकला था क्रे-, क्रेडिट कार्ड के ऊपर, एक मूवी भी निकला था कि पब्लिक तो बेवकूफ़ है, उनको किसी भी तरीके से जाल में फंसाओ और क्रेडिट कार्ड बेचो जितना बेचना है, क्योंकि क्रेडिट कार्ड पे ही भी इंटरेस्ट लगता है और समझदार इंसान कभी इसको नहीं खरीदता। तो जितना गरीब लोग हैं जिनको सही तरीके से नॉलेज नहीं होता उनको बताया जाता है। और देखो कुछ मुस्लिम लोग ना बहुत अच्छे लोग होते हैं, पूछो क्यों, मुस्लिम लोग बहुत सारे अच्छे लोग होते हैं और बोलते हैं कि भाई जितनी इंटरेस्ट वाली कंपनी है उनसे थोड़ा बच के रहो, क्योंकि देखो वो किसी न किसी तरीके से लोगों को बेवकूफ़ बनाते हैं, उन पर हेवी इंटरेस्ट लेते हैं और उनको मतलब फंसाने की कोशिश करते हैं।
एटीएम कार्ड के लिए आपको बार बार घुमाएँगे, क्रेडिट कार्ड के लिए आपके घर आके मिठाई के डब्बे के साथ पहुँचा के जाएँगे, सर लेके जाओ, भले ही आपको आपको कोई जानता ना हो। इस तरीके से ये लोग काम करते हैं। तो पहली चीज़ मैं ये बोलना चाहता हूँ, इनका बिजनेस मॉडल भी बिल्कुल गलत है, जो कि आने वाले दिनों में कोई ना कोई नया सिस्टम आएगा और लोगों का एजुकेशन लेवल भी बढ़ेगा, तो वो लोग समझ में आएगा उनको कि ये रास्ता गलत है, ये रास्ता सही है करके। तो इस वजह से ये सारे कुछ खास बेनिफिट नहीं करने वाले हैं आने वाले लाइफ में। और मुझे लगता है कि लोग अगर एजुकेट हो जाएँगे तो अपना तरीका बदल देंगे। मजबूरी में सबको कुछ ना कुछ करना पड़ता है। देखोगे आपका आँख खुल जाएगा ये वीडियो देखने के बाद। आपको बताया जा रहा है credit card interest rate by top bank. Interest rate जो बड़े बड़े बैंक है वो एक आम इंसान से कितना इंटरेस्ट काटती है क्रेडिट कार्ड पे, देख लो। H D F C, S B I, देखो सारे बैंकों का तो नाम नहीं लूँगा, लेकिन फिर भी आप देख लो ये सारे टॉप बैंक है जो बड़े बड़े हैं। ये मंथली आपको बताया जा रहा है और ये एनुअली, मतलब एक साल में कितना इंटरेस्ट आपसे काटते हैं और एक महीने में आपसे कितना इंटरेस्ट काटते हैं। एक महीने में आपसे देख लीजिए three point four, three point five, three point four, मतलब तीन साढ़े तीन परसेंट आपसे एवरेज काट लिया जाता है, ठीक है ना। एक साल में अगर आप देखो तो भाई फोर्टी परसेंट, बाप रे बाप, फोर्टी सिक्स परसेंट। भाई अगर आप लोन भी लेते हो ना तो बारह परसेंट ही आपको देने पड़ेगा। देख रहे हो कितना, ये लोग पचास परसेंट आपसे केवल इंटरेस्ट चार्ज करते हैं, वो भी एक साल का। और ये शेयर्स ने पिछले 2020 से अभी अगर आप देखोगे तो 2024, 2025 आने वाला है। कितना रिटर्न निकाल के दिया है इस कंपनी ने? इस कंपनी का शेयर उल्टा नेगेटिव रिटर्न निकाल के दिया पब्लिक को, मतलब Market में पब्लिक को रिटर्न निकाल, नेगेटिव रिटर्न निकाल के दिया है, ठीक है। जिन्होंने जितने लोगों ने कंपनी को खरीदा पहली चीज़ उनको नेगेटिव रिटर्न निकाल को दिया है। दूसरी चीज़ अगर आप देखोगे तो आम जनता को देखो किस तरीके से ये लोग लूटते हैं, 40-50 परसेंट ये लोग, forty seven percent up to देख लीजिए forty seven point eight eight percent R B L bank, इतना हेवी इंटरेस्ट आप लोगों से चार्ज करते हैं आम जनता से। बिल्कुल ये भी अगर आप देखोगे तो भाई आम जनता के पास इतना कहाँ से पैसा आएगा, तो प्रॉफिट किसके पास जा रहा है भाई यहाँ पर? तो ये लोग आराम से बैठ के खाते हैं चुपचाप, समझ रहे हो। इसलिए बहुत सारे मुस्लिम लोगों से मैंने बात किया, वो लोग बोलते हैं कि सर इंटरेस्ट वाली चीज़ों से दूर रहना है, ऐसे मत करो, वो मत दिखाना या लिख कर वाली चीज़ें। तो कुछ लोग समझदार लोग होते हैं, समझ रहे हो ना। देख लीजिए इतना इंटरेस्ट काटते हैं, आम इंसान इतना कहाँ से देगा पैसा। और छोटे छोटे बैंकों में जाओगे ना तो और लूट लेंगे। तो ये क्या होता है कि आम इंसान को पता नहीं लगता। वो वही तो बोला हूँ, क्रेडिट कार्ड आपके घर में लेकर जाएंगे मिठाई के डब्बे के साथ, और कुछ हो जाए तो वो लोग आपको लात मार देंगे, ए, कल आना परसों आना, कौन है भाई तू, इस तरीके से करना स्टार्ट कर देंगे ये लोग। तो इस तरीके से लोगों के साथ फ्रॉड किया जाता है। तो ये बिज़नेस मुझे, ये बिज़नेस मॉडल तो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है। पहली चीज़ मुझे पूरा ही लगता है कि भाई ये फ्यूचर में मतलब लोग एजुकेट हो जाएंगे और बहुत सारे मतलब ईजी वे निकल जाएगा लोगों को पेमेंट करने के लिए, लोन लेने के लिए। तो मुझे लगता है कि दुनिया बदल जाएगी, तो ये बिज़नेस आने वाले दिनों में थोड़े थोड़े डिक्रीज़ हो जाएंगे। चाहे जो भी हो, ये बिज़नेस मुझे पसंद नहीं है स्टार्टिंग से। एसबीआई का मुँह तो देखो, एक लाख करोड़ की कंपनी इन्होंने आईपीओ ला दिया, प्रॉफिट कितना निकाल के दिया है भाई, एक लाख करोड़ की कंपनी ला दिया, क्योंकि ये लोग आराम से बैठते हैं, खाते हैं, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, ठीक है। बाकी समझदार बनने की कोशिश कीजिएगा, लूटने वाले तो सब लोग बैठे हुए हैं। और अगर आप स्टॉक Market में नए हो तो अपना डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहां पर आपका डीमेट अकाउंट बिल्कुल फ्री में, डिलीवरी चार्जेस बिल्कुल फ्री होगा, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगेगा, वो भी इंट्राडे में। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, मिनटों में जाकर अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं, वो भी बिल्कुल फ्री में।
तो जो फ्री है कम से कम उसको तो मत ठुकराओ। जो 40-50 परसेंट लेके जा रहे हैं लोग तो उसको मज़े से खरीद रहे हैं।